हुआ वोसुप गाइस आसीफ यहर वंस अगेन वेल्कम पाक्टिवर चैनल आज के वीडियो में सीखते हैं इंस्टेग्राम के अंदर कोई भी पोस्ट या फिर रील्स वीडियो अंजाने में या फिर जान बूच के डिलीड किया हुए तो भी आप कैसे रिकवर कर सकता है एक इस वीडियो को सभी दोस्तों का WhatsApp ग्रूप में और हमारा इस चैनल को आपने अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए बेल बटन भी ज़रूर दबा दीजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आपका Instagram अकॉंड ओपन कर दीजिए उसके बात प्रोफाइल में चले जाएए मैं यहां पर अलड़ी प्रोफाइल के अंदर हूं यहां से एक पोस्ट को मैं डिलीट करने वाला इस फोन वाला फोटो को डिलीट कर देता हूं तो यहां पे डिलीट कर दिया अब वहती सिंपल काम है वीडियो आंग तक दिखना तो यहां पर आपका Instagram प्रोफाइल वाला सेक्शन में जाना है मैं अलरड़ी प्रोफाइल वाला सेक्शन के अंदर हूं उसके बाद त्री लाइन ओप्शन के अंदर सेटिंग वाला यहां नीचे सेटिंग वाला ओप्शन मे प्लिक करना है उसके आप ऑफर यहां पर रीच मैं डीलीट टिया हुआ पोटा यहा पर वीडियो जो पी डीलीड किया यहां पर आजयेगा है इसके ओबठर कर के त्री डॉक्ट उप्शन में क्लिक कर सकते हैं इसके अंदर आपको सेक्यूर्ट टिकोड आ जाएगा, मैं यहाँ पर मुबाइल नंबर सेलक कर दिया हुआ है, उसके बाद नेक्स्ट वाला बटन में क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ पर मुबाइल नंबर के अंदर security code आ जाएगा, वो security code यहाँ पे चेंग का security code डाल देने और confirm कर देना है इतना काम तो कर दिया, लेकिन अभी तक recover नहीं हुआ, सबर तो करो दुबारा यहाँ पे 3. वाला option में click कर देना है, और यहाँ पे restore वाला button में click कर देना है, और यहाँ पे restore कर देना है, तो यहाँ पे इसे वो post गायब हो जाएगा, अब आप Instagram profile में चले जाएगा, मैं यहाँ पे back button दबा के चले जाता हूँ, Instagram profile के अंदर, फिर भी यहाँ पे वो post नजर नहीं आ रहा है, तो इसे refresh करते हैं, Instagram profile के अंदर, रिफ्रेश करते ही, वो अलब post यहाँ पे दिखेगा, इसी तरह Instagram के कोई भी post, stories, reels, video, delete होने के एक महिने के अंदर, 30 दिन के अंदर, recover कर पाएंगे, Instagram की यह setting आपको कभी न कभी काम तो आएंगे, तो वीडियो maximum सभी दोस्तों को share कर देना, मिलते हैं एक और जबरतस्त वीडियो के साथ, thank you